दोस्तों irfc की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज न गिरावट है न यहाँ पे तेजी देखने को मिल रही है, बिल्कुल फ्लैट ट्रेड कर रहा है और इसके पीछे वजह है स्टॉक अपने डायरेक्शन को तलाश रहा है। यहाँ पे देख सकते हो कि बजट के ऐलान के बाद यहाँ पे स्टॉक में एक नरमी आ गई है। इससे पहले भी बिल्कुल वैसे होता, पिछले साल भी अगर आप देखें तो बजट के पहले पहले स्टॉक रॉकेट की गति से दौड़ा। एक बार बजट का ऐलान हो गया, बजट में कैपेक्स ज़बरदस्त बढ़ाया गया, उसके बावजूद भी स्टॉक नीचे आया और बिल्कुल इस बार भी वैसे ही हो रहा है। इस बार भी कैपेक्स बढ़ाया गया, लेकिन उसके बाद भी बजट के बाद में स्टॉक में नरमी आ रही है। तो ये बिल्कुल हर बार होता है। अब बजट डिक्लेयर हो चुका है, आने वाले समय स्टॉक अपने कारोबार के दम पे आगे बढ़ेगा। यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट है जिनको एक एक करके डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय इस गिरावट का हमें फ़ायदा उठा के irfc में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्या ये आने वाले समय में 4 डिजिट में स्टॉक जा सकता है, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले irfc के कारोबार की बात करें, इस समय लगभग डेढ़ दो बजे के आसपास का टाइम है। स्टॉक की शुरुआत हुई पॉजिटिव 159 पर, कल की क्लोजिंग थी 158 के आसपास। इंट्राडे में 160 का इसने हाई भी बनाया, यानी कुछ दौड़ बनाई और जो लो बना वो 157 का है। तो यहाँ पे गिरावट भी हुई और कुछ तेज़ी भी बनी, लेकिन एक सीमित दायरे में ही स्टॉक ट्रेड कर रहा है। इस समय कल की प्राइस के आसपास यानी 158 के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है, जहाँ पे कोई अप डाउन देखने को नहीं मिल रहा है। यानी इस समय देख सकते हो कि किसी भी तरफ जा सकता है स्टॉक, ऐसी संभावना में बना हुआ है। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें तो 13 फरवरी को स्टॉक 153 के आसपास था, जहाँ पे 15.4% की ज़बरदस्त तेज़ी बनी। इससे पहले 12 फरवरी को जब बाजार एक तरह से क्रैश कर गया था, ये स्टॉक भी 14% गिरा था, लेकिन उससे शानदार भरपाई फिर से 13 फरवरी को हो गई। 127 से स्टॉक ने बाउंस बैक दिया, निचले लेवल से लोगों ने काफ़ी अच्छी खरीदारी की है। फिर 14 फरवरी की बात करें तो स्टॉक 154 के आसपास है, जहाँ पे 0.6% की तेज़ी बनी। 15 फरवरी को अगर देखें तो स्टॉक की क्लोजिंग 158 के आसपास रही, जहाँ पे 3% की फिर से शानदार तेज़ी बनी। लेकिन 16 फरवरी को स्टॉक 155 के आसपास आया, जहाँ पे 2.2% की गिरावट हुई। और 19 फरवरी को अगर देखें तो स्टॉक की क्लोजिंग 158 के आसपास थी, जहाँ पे 2.1% की तेज़ी बनी। कल एक तरह से सीमित दायरे में ट्रेड कर रहा है स्टॉक और 150 के ऊपर सेटल होने की कोशिश कर रहा है। ये अगर आप देखें तो आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशन तक अगर 150 के ऊपर ट्रेड करता रहा तो फिर से ये 200 को पार करने की संभावना बन जाएगी। वॉल्यूम आज काफ़ी कम है, इसका मतलब ये कि बड़े फंड हाउस इस समय इस स्टॉक में एक्टिव नहीं है। देख सकते हो कि पिछले एक महीने पहले इसका 12 करोड़ का वॉल्यूम था, 3 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी।
वन वीक पहले थर्टीन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, टू करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। कल नाइन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, टू करोड़ का डिलीवरी बेस काम हुआ और आज देखें तो लगभग एक बजे के आसपास थ्री करोड़ का वॉल्यूम, यानी वॉल्यूम आज बिल्कुल कम है। इसका मतलब बड़े फंड हाउस इस समय वेट एंड वॉच कर रहे हैं इस स्टॉक में, ना वो अपनी खरीदारी नहीं कर रहे, नहीं अब यहाँ पे कोई बिकवाली हो रही है। अब यहाँ पे एक जो बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है जम्मू कश्मीर से, हमारे पीएम नरेंद्र मोदी ने आज करीब थर्टी टू थाउजेंड करोड़ के प्रोजेक्ट का ऐलान किया। अलग अलग बहुत सारे इंफ्रा प्रोजेक्ट होंगे जो जम्मू कश्मीर में कंप्लीट होंगे, जिसमें एक दुनिया का बड़ा एक रेलवे ब्रिज भी बनने जा रहा है और दूसरे बहुत सारे प्रोजेक्ट होंगे। यह एक लॉन्ग रेल ब्रिज होगा करीब 35 मीटर से ज़्यादा का, जो एफिल टावर से भी बड़ा होगा। और देख सकते हो कि इससे आने वाले समय में राह आसान हो जाएगी। तो रेलवे के लिए देखिए सुरक्षा की तरफ ध्यान दिया जा रहा है, साथ में ऐसी कनेक्टिविटी जहाँ तक अभी तक रेलवे नहीं पहुँच पाई वहाँ पे रेलवे कनेक्टिविटी दी जा रही है। अब ये देख सकते हो कि इसी के साथ एक बड़ा अनाउंसमेंट और हुआ है कि फर्स्ट इलेक्ट्रिक ट्रेन भी शुरू की जाएगी और ये होगी संगलदान स्टेशन से लेके बारामूला के बीच में। तो एक तरह से देखिए पोल्यूशन फ्री है, अभी यह ट्रेन शुरू हो जाएगी। काफ़ी बड़े अनाउंसमेंट हुए। एक बड़ी अपडेट मुंबई से निकल के आ रही है, बदलापुर कल्याण के बीच में एक रेलवे कॉरिडोर बनाने की अनाउंसमेंट की गई है। इसके लिए टेंडर जारी किए जा रहे हैं। तो ये देख सकते हो कि एक नया रेल कॉरिडोर बनने जा रहा है, इसका एक्सपेंशन किया जा रहा है। तो जैसे कि रेलवे में आने वाले इसमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ ऐड की जा रही है, लगातार लोगों की जिस तरह से भीड़ है उसको कंट्रोल करने के लिए नए ट्रैक भी बिछाए जा रहे हैं और आने वाले इसमें नए स्टेशन रीडेवलप भी किए जा रहे हैं। ये सारी बातें हो रही है और इसी में ये इसी को बैनर के साथ ले तो ये कल्याण बदलापुर के बीच में रेल कॉरिडोर बनाने के लिए टेंडर जारी किए जा रहे हैं। तो जो एक के बाद एक अनाउंसमेंट हो रही है वो इशारा करिए कि irfc में एक ज़बरदस्त तेज़ी आ सकती है कि irfc रेलवे की इंफ्रा कंपनियों को फाइनेंस प्रोवाइड करती है। अब जैसे कि आपको पता होगा कि नई नमो भारत ट्रेन भी शुरू होने जा रही है और वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी से लैस ये नमो भारत ट्रेन आने वाली है और आप देख सकते हो कि इसमें सारी फैसिलिटीज़ ऐड की जा रही है। और इसकी जो पहली शुरुआत है ये लॉन्च की गई है दुहाई सईदाबाद के बीच में, जिससे जो ट्रैवल टाइम है उसमें फिफ्टी परसेंट की कमी आ जाएगी। तो इसके बाद में एक के बाद एक बहुत सारी नई नमो भारत ट्रेन भी आने वाली है और लोगों का जो सफ़र है वो सुगम हो जाएगा। इसके अलावा वंदे मेट्रो ट्रेन भी आने जा रही है। अब जो शॉर्ट डिस्टेंस के लिए सरकार ने वंदे मेट्रो ट्रेन शुरू करने की घोषणा की है, ये सेमी हाई स्पीड ट्रेन होगी वंदे भारत के बाद में। ये वंदे मेट्रो जो आप देखें तो जो डिस्टेंस है वो ढाई सौ किलोमीटर के अंदर का जो होगा वहाँ पे वंदे मेट्रो चलाई जाएगी। और ये देख सकते हो कि एयर कंडीशन ट्रेन होगी और इसकी जो स्पीड होगी वो मैक्सिमम 130 किलोमीटर के आसपास होगी पर आवर, यानी वंदे भारत जैसी ही होगी वंदे मेट्रो, जिससे जो एक दो सिटी को कनेक्ट करने के लिए इनको बनाया जा रहा है, जिससे आने वाले इसमें सफ़र आसान होगा। यानी बहुत सारी नई ट्रेनें आने जा रही है। तो कपूरथला पंजाब में वंदे मेट्रो कोच निर्माण शुरू हो चुका है और आप देख सकते हो कि जल्द ही ये कोच बनने के बाद ये ट्रेनें शुरू हो जाएगी। सोलह कोच की ये ट्रेन होगी जो आने वाले 2024-25 तक शुरू हो जाएगी। तो कुल मिला के इसमें बहुत सारा इन्वेस्टमेंट होने वाला है।
साथ में वंदे भारत स्लीपर भी आने वाली है, जो इस 2024 के आप देखा अंत तक शुरू हो जाएगी, जो लंबे डिस्टेंस के लिए वंदे भारत स्लीपर होगी। तो एक तरह से देखें तो जितनी पुरानी ट्रेन है वो सारी एक एक करके बंद की जाएगी, उसकी जगह पे नई वंदे भारत मेट्रो होगी, वंदे भारत होगी, वंदे भारत स्लीपर होगी, नमो भारत होगी। एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, करीब 50 नई अमृत भारत ट्रेन लॉन्च की गई है और हमारे रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव की तरफ से इसकी अनाउंसमेंट की गई है कि 50 नई अमृत भारत ट्रेन आएगी। अमृत भारत में आप देखें तो खासियत है ये कि ये नॉन एसी है, लेकिन इसके अंदर सारी फैसिलिटीज है वो वंदे भारत जैसी दी गई है। और आप देख सकते हो 30 दिसंबर को हमारे पीएम नरेंद्र मोदी ने दो Vande Amrit Bharat train already launch कर दी थी और उसके बाद में इसकी संख्याओं को बढ़ाया जा रहा है। ये सबसे जो बड़ी बात है कि इसका जो किराया है वो जो अभी इस समय नॉर्मल जो ट्रेन है उससे थोड़ा ही ज़्यादा है, यानी आम जनता के लिए ये ट्रेनें बनाई गई है। आप समझिए इसकी स्पीड है 130 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से है, तो जो बिल्कुल वंदे भारत जैसी है। सिर्फ ट्रेन में एसी नहीं है, बाकी टेक्नोलॉजी सारी नई है और ये आने वाले समय अपनी जगह जो है वो पुरानी ट्रेनों की जगह ले लेगी। तो ये जो सारी बातें ये साबित हो रही है कि बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन आने वाला है और ऐसे में irfc की शेयर की प्राइस बढ़ेगी, क्योंकि इन सभी रेलवे की इंफ्रा कंपनियों के लिए नए रेलवे के ट्रैक बनाने के लिए, इसके अलावा नए ट्रेनों के निर्माण में खर्च जो है वो उसका होगा, उसमें फाइनेंस प्रोवाइड करने का काम तो irfc ही करेगी। अब irfc की बात करें तो यह दलाल स्ट्रीट का एक डार्लिंग स्टॉक कहा जाता है। काफ़ी ज़बरदस्त लोगों को इसने रिटर्न दिया है और लोगों की वेल्थ को ज़बरदस्त बढ़ाया है। और आप ये देख सकते हो कि स्टॉक तेज़ी से दौड़ ही रहा है, लेकिन अब एक समय ऑल टाइम जो हाई इसने बनाई 192, उस लेवल से स्टॉक नीचे आए जो 23 जनवरी को इसने बनाई थी। अब ये स्टॉक जो है 158 के आसपास है। अब irfc को लेकर सनी अग्रवाल जो देख सकते हो कि सेबी रजिस्टर्ड एक एडवाइज़र है, उनका कहना है कि इस लेवल पे आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए। स्टॉक ऑलरेडी ज़बरदस्त दौड़ चुका है, यहाँ पे इसकी जो वैल्यूएशन हाई दिख रही है और आने वाले इसमें इसमें कुछ गिरावट की संभावना बन रही है। और देख सकते हो कि सरकार OFS भी ला सकती है, क्योंकि ऑलरेडी सरकार की मंशा बहुत समय पहले से OFS लाने की, तो जल्दी OFS आ सकता है। और अगर OFS आएगा तो जो करंट प्राइस है उससे नीचे लाया जाएगा, ऐसे में इसकी प्राइस नीचे आ सकती है और इसीलिए उनके हिसाब से इस लेवल पे एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है कि जिस तरह से रेलवे का कैपेक्स बढ़ाया गया है, इस बार 2.55 लाख करोड़ तक किया गया है, और जिस तरह से नई ट्रेनें आने वाली है, सारे रेलवे स्टेशन का रीडेवलपमेंट होना है, तो ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि इसकी प्राइस irfc की बढ़ेगी। और प्राइस जब भी बढ़ती है लोगों को यही लगता है कि स्टॉक महंगा, लेकिन उससे कई गुना और प्राइस बढ़ जाती है। और इसीलिए अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो बिना डरे irfc में निवेश करें, आने वाले समय irfc आपको मालामाल कर देगा। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हैं तो प्रॉफिट बुक अपना कर सकते हैं और अभी फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं थोड़ा सा वेट करें, बाजार में इसको सेटल होने दें। ये अगर 160 के आसपास काफ़ी समय तक ट्रेड करता हुआ दिखाई दे तब इसमें आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाए वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.